श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। छत्तीसगढ़ राज्य के भिलाई में गुरुजी पंडित pradeep mishra जी के द्वारा श्री श्रावण शिवमहापुराण कथा शुरू हो गई है और आज 29 जुलाई पाँचवें दिन की कथा पूर्ण हो चुकी है। ये सात दिवसीय शिव महापुराण कथा है जो कि 25 जुलाई से 31 जुलाई 2024 तक आस्था चैनल यूट्यूब के माध्यम से दोपहर में एक बजे से चार बजे तक देखी सकती है। कल है 30 जुलाई, बहुत ही विशेष दिन है, सावन की दशमी तिथि है और गुरु जी का बताया गया सावन की दशमी तिथि का बहुत ही विशेष उपाय है जो कि शमी पत्र वाला है। इसमें अचूक धन प्राप्ति, karza mukti उपाय बताया गया है जिसे आपको कैसे करना है हम आपको वीडियो के माध्यम से करके बताएंगे। और ये उपाय वर्ष में सिर्फ सावन की दशमी तिथि में ही किया जाता है, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा क्योंकि ये मौका आपको दोबारा फिर से ना मिलने वाला। आज 29 जुलाई पाँच दिन की कथा में गुरुजी ने कुल पंद्रह उपाय पत्र उपयोगी जानकारियां दी हैं। सभी की जानकारी आपको इसी वीडियो के माध्यम से प्राप्त होने वाली है। किसी कारणवश यदि आपने आज की कथा नहीं सुन पाए हैं तो पूरी कथा का रास्ता तो आपको इस छोटे से वीडियो से प्राप्त होने वाला है। तो बढ़ते हैं आज की कथा की पहली जानकारी की ओर। बार बार हार रहे हो पर आप कोशिश करने में पीछे नहीं हट रहे हो, बार बार प्रयास कर रहे हो तो आपको सफलता दिलाने का कार्य महादेव का होता है। पढ़ते हैं आज की कथा की दूसरी जानकारी की ओर। आज गुरुजी ने कहा कि आज मैं बेटा बेटियों को सावन के सोमवार में एक प्रण करवाना चाहता हूँ कि इतनी मेहनत करेंगे कि दुनिया का कोई ऐसा पद नहीं जिसे तुम प्राप्त नहीं कर सकते, सब कुछ तुम हासिल कर सकते हो। बढ़ते हैं आज की कथा की तीसरी जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा कि कल किसी ने हमसे कहा कि जब कोई मरता है तो हम उसे मंजिल तक छोड़कर आते हैं, तो इस पर गुरुजी ने कहा आप उसको मंजिल पर छोड़कर नहीं आ रहे हो बल्कि वो आपको मंजिल दिखा रहा है जहां सभी को जाना है। बढ़ते हैं आज की कथा की चौथी जानकारी की ओर। पांच सोमवार वाला अगर सावन आता है तो अगर आप भोलेनाथ के शिवलिंग पर जल अर्पित करते हैं तो आपको शिव पंचायत के सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो जाता है। पांच सोमवार वाले सावन का बहुत अधिक महत्व होता है। शिव पंचायत के देवी देवता इस प्रकार हैं। पंचायत में प्रधान देवी देवता हैं शिव जी हैं, भवानी मैया हैं, तीसरे नारायण जी हैं, चौथे सूर्य भास्कर जी महाराज हैं और पांचवा गणेश जी हैं। पांच सोमवार वाला सावन आता है तो जब हम शिवलिंग पर जल अर्पित करते हैं तो इन सभी शिव पंचायत के देवी देवताओं को जल प्राप्त हो जाता है और उनका आशीर्वाद आपको प्राप्त हो जाता है। बढ़ते हैं आज की कथा की पांचवी जानकारी की ओर। नीलम जी पत्र लेकर आई। मेरे पुत्र अर्नव की तबीयत खराब हो गई, डॉक्टर को दिखाया तो पता चला उसको ब्लड कैंसर है। साथ में एक और बीमारी बता दी जिसका नाम था सी एस एफ। बेटा आठ साल के बाद हुआ और उसको इतनी सारी बीमारी हो गई, पूरा परिवार रोने लग गया। तब मेरी दीदी आपकी कथा सुनती हैं और उन्होंने कथा सुनते सुनते हमसे कहा कोई टेंशन मत ले, प्रदोष का व्रत कर, सीहोर वाले महाराज की कथा सुन, शिव जी को जल चढ़ाकर थोड़ा सा प्राप्त करके अपने बेटे को पिलाना शुरू कर। पिताजी को सीहोर भेजकर रुद्राक्ष बुलवा लिया। पास में कथा पंडाल में कथा हो रही थी जो मैंने सुनी। बाबा से निवेदन की, और घर से पंडाल तक पैदल आऊँगी अगर बेटा ठीक हो गया तो। और बाबा की कृपा का क्या वर्णन करूँ, मेरा बेटा ठीक हो गया है, उसका कैंसर भी समाप्ति की ओर है। मैं पैदल चलकर आभार व्यक्त करने आई हूँ। बढ़ते हैं आज की कथा की छठवीं जानकारी की ओर। गुरुजी ने कहा, कल एक महिला ने हमसे कहा कि हमारे महाराष्ट्र में अभी सावन चालू नहीं हुआ है, क्योंकि हमारे यहाँ पंद्रह दिन बाद सावन चालू होगा, तो हम सावन शिवरात्रि के पूजन कैसे करें। तो इस पर गुरुजी ने कहा, हम पूरे देशवासियों से कहना चाहेंगे कि शंकर को भजने के लिए कोई दिन, पल या घड़ी नहीं है, कभी भी भज सकते हैं। और आप अगर भोलेनाथ की पूजन कर भी लोगे तो कुछ घटेगा क्या। बढ़ते हैं आज की कथा की सातवीं जानकारी की ओर। कई लोग कहते हैं सावन में हमारे दादाजी गए, परिवार का कोई व्यक्ति शांत हो गया तो क्या हम सावन का व्रत रखें कि नहीं, पूजन करें कि नहीं। तो इस पर गुरुजी ने कहा, आप सावन में खाना खाते हो कि नहीं, कपड़े अच्छे अच्छे पहनते हो कि नहीं, घूमने जाते हो कि नहीं, आपने कुछ भी नहीं छोड़ा, बस भगवान का पूजन छोड़ा, बस भगवान का पूजन छोड़ा, भगवान का दर जाना छोड़ दिया, भगवान का व्रत करना छोड़ दिया। ये बहुत गलत बात है। बढ़ते हैं आज की कथा की आठवीं जानकारी की ओर। पूनम मौर्य जी भिलाई से पत्र लेकर आई। मेरी शादी के दस वर्ष हो गए थे, संतान नहीं थी। पशुपतिनाथ व्रत करने को माँ ने कहा, मैंने दो बार व्रत किया पर फल नहीं मिला। फिर तीज का व्रत किया, आपके द्वारा फुलेरा का वर्णन सुना। आपने कहा था कि जिस मंदिर में फुलेरा ना बंधा हो, हरतालिका तीज के दिन बांधो, बाबा मनोकामना पूरी करते हैं। मैंने पांच फुलेरा के दर्शन भी किए और बाबा की कृपा से मेरा गर्भ ठहर गया। पर तीन महीने के बाद ब्लीडिंग होने लगी और डॉक्टर ने बताया कि गांठ हो गई है। इसके बाद माँ ने सीहोर से रुद्राक्ष बुलाकर वो रुद्राक्ष का जल शिवलिंग पर चढ़ाकर मैंने उसको पीना शुरू किया। बाबा की कृपा से मुझे पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई है, पर बेटा बचपन से ना देख पाता है ना सुन पाता है और डॉक्टर ने कह दिया ये बच्चा ज़िंदगी भर ना देख सकता है ना सुन पाएगा। बहुत दिल दुखा। तब आपने कथा में एक दिन कहा कि एकांतेश्वर में शिवलिंग पे जल चढ़ाओ, दूर्वा चढ़ाओ, बेलपत्र चढ़ाओ, साफ सफाई करो। हमने जाना शुरू किया, बच्चे को लेकर जाते, एकांत में जो शिवलिंग मिलता वहाँ बैठ जाते, शिव पर चढ़ा जल बच्चे के आँख और कान में लगा देते। और बाबा का क्या वर्णन करूं, डॉक्टर की रिपोर्ट भी फेल हो गई है। मेरा बच्चा देखने भी लगा है और बोलने भी लगा है। बढ़ते हैं आज की कथा की नौवीं जानकारी की ओर। वंदना मोहार जी पत्र लेकर आई। मेरे भाई की तबीयत खराब हुई, उनकी सोनोग्राफी हुई और जहाँ से पता चला उनको कैंसर हो गया है। हमें विश्वास नहीं हुआ, अच्छे खासे थे, शरीर भी ठीक था, फिर कैंसर कैसे हो गया। हम दूसरे हॉस्पिटल में जांच करवाए, वहाँ भी कैंसर बता दिया गया। वो बताया कि पूरे शरीर में कैंसर हो गया है और केवल दो से तीन महीने के मेहमान हैं। तब मेरी सहेली ने पशुपतिनाथ व्रत करने को कहा, शिवलिंग पर चढ़े जल पिलाने को कहा, रुद्राक्ष सीहोर से बुलाने को कहा। हमने रुद्राक्ष लेकर आए, कंकर शंकर लेकर आए और रुद्राक्ष का जल भाई को देना शुरू किया। शिव पर चढ़ी बेलपत्र दे देते, दवाइयाँ भी चलती रहीं, जल भी चलता रहा और आज मेरा भाई अच्छा हो गया है, दवाइयाँ बंद हो गई हैं, पूरी तरीके से मेरा भाई ठीक हो चुके हैं। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आए हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की दसवीं जानकारी की ओर।
रुक्मणी तिवारी जी राजनांदगांव से पत्र लेकर आए। दस साल निकल गए, संतान नहीं हुई। किसी के कहने पर टीवी के सामने बैठकर आसन लगाकर कथा सुनना शुरू किया। सफ़ेद आकड़ी की जड़ का प्रयोग किया, पशुपतिनाथ व्रत किया और बाबा की कृपा से संतान की प्राप्ति हुई है। उसी का आभार व्यक्त करने कथा पंडाल में आए हैं। बढ़ते हैं आज की कथा की ग्यारहवीं जानकारी की ओर। हम आपसे रोज कथा में कहते हैं, गुरुजी ने कहा कि आपके घर के पास में जो शंकर का मंदिर हो, सबसे पहले वहाँ जाकर जल चढ़ाओ। अगर आप वहाँ जल चढ़ाओगे तो एक ना एक दिन कुबेर भंडारी अपने पास आपको ज़रूर बुला लेगा। बढ़ते हैं आज की कथा की बारहवीं जानकारी की ओर। बारहवीं जानकारी सुनने से पहले हम आपको बता दें कि तेरहवीं जानकारी में हम आपको karza mukti, धन संपदा बढ़ाने वाला विशेष उपाय बताने वाले हैं, जो कि सावन की विशेष दशमी तिथि को ही किया जाता है, जो कि 30 जुलाई के दिन पड़ रही है। तो आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। गुरु जी की ये जो शिव महापुराण कथा चल रही भिलाई छत्तीसगढ़ में, ये शिव महापुराण कथा तो 31 जुलाई को समाप्त हो जाएगी, पूर्ण हो जाएगी। और इसके बाद जो गुरु जी की अगली शिव महापुराण कथा है वो दो अगस्त से 8 अगस्त लोरमी मुंगेली छत्तीसगढ़ में रहेगी। और इसके बाद जो अगली शिव महापुराण कथा है वो 12 अगस्त से 16 अगस्त पाँच दिवसीय शिव महापुराण कथा रायपुर छत्तीसगढ़ में रहेगी। और फिर 17 अगस्त को कांवड़ यात्रा रहेगी, जो कि सीहोर कुबेरेश्वर धाम में रहेगी, जो कि शिवना नदी से लेकर कुबेरेश्वर धाम जाएगी। तो आप सभी लोग आमंत्रित हैं, बाबा की कांवड़ यात्रा में जरूर शामिल होइएगा। और इसके बाद गुरु जी की जो अगली शिव महापुराण कथा है वो 23 अगस्त से 29 अगस्त कुंठा नांदेड़ महाराष्ट्र में रहेगी। और फिर सितंबर में गुरु जी की जो शिव महापुराण कथा है वो गुड़गांव में रहेगी, 3 सितंबर से 9 सितंबर। और फिर अगली शिव महापुराण कथा 12 सितंबर से 18 सितंबर अग्रवाल महिला मंडल सीहोर में रहेगी। अब बढ़ते हैं अगली तेरहवीं जानकारी की ओर। karza mukti और धन संपदा बढ़ाने वाला एक विशेष उपाय गुरुजी ने सावन की दशमी तिथि को करने को कहा है, जो कि 30 जुलाई को पड़ रही है। अब आप सावन की दशमी तिथि दो बार पड़ती है, एक कृष्ण पक्ष की पड़ती है और एक शुक्ल पक्ष की पड़ती है। आप दोनों में से किसी भी एक तिथि में इस विशेष उपाय को कर सकते हैं। यदि आप कल 30 जुलाई को ये विशेष उपाय कर लेते हैं तो आपको आने वाले जो साल होता है वो वर्ष भर आपका संपदा से भरपूर रहता है। और यदि आपका कोई बड़ा कर्जा हो गया है तो वो कर्जा भी चुक जाता है। उपाय आपको कैसे करना है ध्यान से समझिएगा। आपको इस उपाय को करने के लिए शमी पत्र की आवश्यकता होगी। या तो आप सात शमी पत्र ले सकते हैं, या ग्यारह शमी पत्र, या इक्कीस या इक्यावन, जितने आपको मिल सके उतने शमी पत्र ले सकते हैं। सात कम से कम तो होना ही चाहिए। शमी पत्र की पत्ती में जो बारीक बारीक पत्तियां लगी होती हैं वो ध्यान से देखिएगा, वो कहीं से भी खंडित नहीं होना चाहिए। शमी पत्र पूर्ण होना चाहिए, क्योंकि शिव जी पर कोई भी वस्तु चढ़ती है तो वो पूर्ण चढ़ती है। बस आपको एक छोटी सी कटोरी में शहद ले लीजिएगा और सात या ग्यारह इक्कीस जितने शमी पत्र आपको मिल जाए आप शमी पत्र लीजिए और एक एक शमी पत्र को शहद में डुबो डुबो कर आपको शिवलिंग का श्रृंगार करना है। ये उपाय आपको शाम के समय करना है, प्रदोष काल के समय करना है। एक एक शमी पत्र उठाते जाइए और शहद में डुबोते जाइए और शिवलिंग पर चिपकाते जाइए। इस तरीके से आपको पूरे शिवलिंग का श्रृंगार करना है, जैसा कि आप वीडियो में भी देख सकते हैं।
बस ध्यान रहे, यदि आपने इस दशमी तिथि में इस उपाय को कर लिया है तो जो अगली दशमी तिथि आएगी तो उसमें ये उपाय आप ना करें। मतलब दो दशमी तिथि आती हैं, कृष्ण पक्ष की और शुक्ल पक्ष की, दोनों में से किसी भी एक तिथि में ये उपाय करना है। यदि आप इस सावन की दशमी तिथि में इस उपाय को नहीं कर पा रहे हैं तो जो अभी आने वाली इसके बाद दशमी तिथि रहेगी उसमें भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। आपको सिर्फ ये दो मौके मिलते हैं। वर्ष भर आपके घर में धन संपदा भरपूर रहती है, कर्जा चुक जाता है। जो भी बड़े से बड़ा यदि आपके ऊपर कर्जा है तो वो भी चुकना प्रारंभ हो जाता है। आज के उपाय से जुड़े मन में कोई सवाल है, क्वेश्चन है तो कमेंट के जरिए जरूर पूछिएगा। वीडियो थोड़ा भी उपयोगी लगा हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर टाइप कीजिएगा। साथ ही हमने एक व्हाट्सएप चैनल बनाया है जिसकी लिंक हमने कमेंट बॉक्स में पिन कर दी है, जिसमें आपको महादेव से जुड़े स्टेटस और रोजाना की विशेष तिथियों की जानकारी प्राप्त होती है, तो आप उसे भी फॉलो कर सकते हैं। हर हर महादेव।